आज हम लोग बनाएंगे बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस soya vadi aloo baingan ki sabji. चलिए इसे बनाते हैं। soya vadi aloo baingan ki sabji बनाने के लिए हम लोग लिए हैं ये बैंगन है कटी हुई, इसमें ही आलू है नीचे कटी हुई है। ये soya vadi लिए हैं। सबसे पहले क्या करें, soya vadi में थोड़ा सा पानी डालें। अगर आपके पास में गर्म पानी है तो गर्म पानी डालें और इन्हें भीगने के लिए रख दें। उसके बाद में हम लोग एक पेस्ट तैयार करेंगे। पेस्ट तैयार करने के लिए सबसे पहले हम लोग गैस में एक पैन रखे हैं। पैन को अच्छी तरह से गर्म होने दें। पैन में थोड़ा सा तेल डालें, कम से कम एक टेबल स्पून के करीब। तेल में ही ये अदरक, लहसुन और प्याज है कटी हुई, इन्हें डालें और इन्हें हल्का भून लें। देखिए इस तरह से भूनना है। हमारी जो प्याज है वो अच्छी तरह से भून चुकी है। इसमें ही दो टमाटर डाल दें और सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए इन्हें भूनना है। उसके बाद में इसमें ही ये जीरा और सूखी धनिया है, इसे डालें और सभी को अच्छी तरह से भून ले। देखिए इस तरह से भूनना है। अगर आपके पास में सूखी धनिया नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। हमारी जो प्याज, अदरक, लहसुन, टमाटर, ये सारी चीज़ें अच्छी तरह से भून चुकी है। गैस बंद कर दें और इन्हें निकाल लें और ठंडा होने दें। उसके बाद में इसी पैन में हमको जो soya vadi हम लोग पानी डाल के रखी है ना, उसे हम लोग हल्का सा भून लेंगे। इसी पैन में थोड़ा सा तेल डालें, कम से कम एक टेबल स्पून के करीब। उसके बाद में तेल को अच्छी तरह से गर्म होने दें और हमारे जो soya vadi है ना, इनमें पानी, इनमें से जो पानी है उसको अच्छी तरह से निचोड़ लेना है। और ये जो soya vadi है पानी नि, पानी निकाली हुई, इन्हें डालें और सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए कम से कम एक से दो मिनट अच्छी तरह से लो मीडियम गैस में पका लें। ये देखिए हमारी जो soya vadi है वो अच्छी तरह से भुन चुकी है। उसके बाद में गैस बंद कर दें और इन्हें निकाल लें। उसके बाद में हम लोग एक पेस्ट तैयार करेंगे, जो हम लोग भून कर रखे हैं प्याज, अदरक, लहसुन और टमाटर को, उनकी पेस्ट तैयार कर लें। ये देखिए हमारी जो पेस्ट है वो तैयार हो गई है। उसके बाद में गैस में एक पैन रखें, पैन में ही तेल डालें और तेल को अच्छी तरह से गर्म कर लें। गरम तेल में प्याज डालें, ये बारीक कटी हुई कम से कम एक प्याज है, इन्हें डालें और प्याज को अच्छी तरह से भून लें। ये देखिए इस तरह से भूनना है। हमारी जो प्याज है वो हल्का ब्राउन हो गया है। इस स्टेज में आने तक प्याज को अच्छी तरह से भून लें। प्याज भूनने के बाद में इसमें ही लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और स्वादानुसार नमक डालें और सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर लें। उसके बाद में हमारे जो हम लोग पेस्ट तैयार किए हैं ना, वो पेस्ट को डालें और सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर लें। देखिए इस तरह से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद में इन्हें ढक कर कम से कम तीन से चार मिनट अच्छी तरह से पेस्ट को पका लें। इन्हें तब तक पकाएं जब तक कि इस पेस्ट में से ऑयल छूटने ना लगे, तब तक इन्हें अच्छी तरह से पकाना है। ये देखिए हमारे जो मसाले हैं कितनी अच्छी तरह से पक गई है, इसमें से तेल छूट गया है। उसके बाद में हमारे जो हम लोग बैगन और आलू काट के रखे हैं ना, वो बैगन और आलू को डालें और सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर ले। देखिए इस तरह से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद में इन्हें ढक कर कम से कम तीन से चार मिनट अच्छी तरह से पका ले। बीच बीच में चम्मच चलाते जाए ताकि आपके जो बैगन है वो नीचे से पैन में चिपके ना, इसलिए बीच बीच में चम्मच चलाते जाए और इन्हें अच्छी तरह से पका ले। तीन से चार मिनट हो गया है। हमारी जो बैगन की सब्जी है देखिए कितनी अच्छी तरह से पक गई है। बैगन अच्छी तरह से भून गया है। बैगन को अच्छी तरह से भूनने के बाद में या पकाने के बाद में इसमें ही soya wadi हम लोग भून कर रखे थे ना हल्का सा तेल में, तो उसे डालें और सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर ले। देखिए इस तरह से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद में इसमें ही ज़रूरत के हिसाब से पानी डालें। पानी बहुत ज़्यादा ना डालें, अगर आपको ज़्यादा ग्रेवी पसंद है तो, तो ज़्यादा डालें, नहीं तो ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है। आप थोड़ा सा भी पानी डाल के इसकी एक सूखी सब्जी बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है ये सब्जी। तो आप ज़रूरत के हिसाब से पानी डालें और सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर ले। देखिए इस तरह से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद में इन्हें फिर से ढक कर कम से कम तीन से चार मिनट पका लें। लो मीडियम गैस में पकाएं, इससे क्या होगी, आपकी जो सब्जी है वो बहुत ही अच्छी तरह से पकेगी। हमारी जो सब्जी है तीन से चार मिनट हो गया है, पक गई है। गैस बंद कर दें और इन्हें निकालें और गर्मा गर्म ही आप चावल या रोटी के साथ में ये जो सब्जी है इसे खाने के लिए सर्व कर सकते हैं। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। अगर आपके पास में soya wadi नहीं है तो आप सिर्फ बैगन और आलू की सब्जी भी बना सकते हैं इसी तरह से। इस तरह से बनाए, खाए। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।